StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable.
Hello guys, welcome to StudyIQ. तो दोस्तों, today we are going to move towards the new series that is Modern Indian History One Stop Solution. Now talking of uh, this particular series, इसके पहले हम लोगों ने Ancient India and Medieval India का old NCERT R S Sharma, Satish Chandra respectively उसको काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर किया था। वो जब सीरीज़ की थी तभी मैंने आपको बताया था कि जो हमारी पीपीटीज़ रहेंगे एंड लेक्चर रहेंगे वो ज़्यादा रहेंगे, over and above whatever that has been mentioned in NCERT वही रहेंगे। And I am quite sure कि अगर आपने वो सीरीज़ की होगी देन उसका एक इलेबोरेट फ़ायदा आपको हुआ ही रहेगा प्रीलिम्स में। Out of ten question ancient and medieval के ऊपर जो आए थे रफली six to seven question easily handleable थे from that particular series. But उसके बाद ऑब्वियसली रिस्पॉन्स उन दोनों सीरीज़ का जो काफ़ी अच्छा था, तो बच्चों का वही डिमांड था कि सर Modern India के लिए भी बिपिन चंद्रा करना। And Bipin Chandra is a book that I have suggested throughout last year itself कि इसको थोड़ा सा कर लेना। हाउएवर अगर हम लोग इस साल एंड आफ्टर पिछले साल का यूपीएससी का अगर ट्रेंड देखें, not only in prelims but also mains, तो दोनों जगह पे जो हम लोग को गड़बड़ दिखाई देती है। ना बुक बेस्ड सीरीज़ में यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि मार्केट में जो बुक चलते हैं, प्रिसाइज स्पेक्ट्रम चल रहा है, तो इस बेसिकली जीएस हिस्टोरियन या फिर जीएस वाले बंदों ने लिखा हुआ बुक है। एंड आफ्टर इसका जो बेस है it can be Bipin Chandra या फिर it can be other modern Marxist historian. तो ये वाला जो हिस्ट्री है यूपीएससी ने अब लिखना बंद कर दिया है या फिर या फिर सवाल पूछने यूपीएससी ने बंद कर दिया है। ये हमने पहले भी देखा था, जो मैंने एनालिसिस वीडियो लिया था what shall be the approach of the history henceforth, उसमें मैंने आपको इलेबोरेटली समझाया भी था कि लास्ट दो साल में अगर हम देखें तो UPSC is moving towards nationalist historiography and Hindu historiography. And nationalist and Hindu historiography में प्रॉब्लम क्या है कि नेशनलिस्ट एंड हिंदू हिस्टोरियोग्राफी जो है वो एंशिएंट पास्ट में ग्रेट हिंदुआइजेशन, हिंदू किंगडम्स के ऊपर फोकस करने वाली हिस्ट्री होती है, जो कभी मानने के लिए ही रेडी नहीं रहती है कि India has undergone through multiple process of disintegration. तो इसकी वजह से Modern India की बात करें तो प्रिसाइजली दो फेसेस है हमारे पास, एक 1707 डेथ ऑफ औरंगजेब से लेके 1857 that is East India Company का राजपाट जाने तक, इस पीरियड में इंडिया का एक disintegration and after reintegration under British East India Company हमको दिखाई देता है। तो ये वाले फेज से तो यूपीएससी ने ऑलमोस्ट 2018-19 के बाद से ही सवाल पूछने बंद कर दिए थे। रही बात 1857 से लेके 1947 का पीरियड, नहीं नहीं 1857 से 1947 के पीरियड का जो बेस है वो नेशनलिज्म है। एंड नेशनलिज्म आया कहाँ से इंडिया में? नेशनलिज्म आया है बेसिकली सोशल रिफॉर्म मूवमेंट से। And social reform movement means criticism of the religion. And obviously आजकल क्रिटिसिज्म ऑफ रिलीजन को लाइटली नहीं लिया जाता है, it is considered as anathema. And ये हिंदू हिस्टोरियोग्राफर, नेशनलिस्ट हिस्टोरियन भी हिंदू ये रिलीजन जो है या फिर जो धर्म है उसका क्रिटिसिज्म थोड़ा ठीक से नहीं लेते हैं। तो that's why you can see even nineteen century की हिस्ट्री जो है वो भी अब यूपीएससी नहीं पूछ रहा है। जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो प्रिसाइजली ट्वेंटियथ सेंचुरी से ही आ रहे हैं। एंड इन माई ओपिनियन धीरे धीरे अब यूपीएससी उसको भी फेस आउट कर ही देगा, बिकॉज ट्वेंटियथ सेंचुरी की हिस्ट्री मतलब कांग्रेस की हिस्ट्री है, which is not in consonance with the present day government's policies.
But in any case अब सीरीज़ तो बनानी है, एंड सीरीज़ बनाने के टाइम पे अगर बुक बेस्ड सीरीज़ बनाई देन वही वाला इशू बाद में आ जाएगा। Comprehensive तो मैं पढ़ा दूँ कोई भी बुक आपको, बट यार अगर उसका अगर आपको एग्जाम में फ़ायदा ही नहीं हो रहा है तो नॉलेज का फ़ायदा क्या है ना। तो that's why the solution is basically modern Indian history one stop solution. Now what I have think the thought process is basically कि rather than going for certain particular book, I have myself score 300 plus in history optional, तो अब मुझे खुद 300 प्लस का ऑप्शनल का एक इलेबोरेट अंदाज है एंड आप मतलब एक्सपीरियंस है, and after I know from the previous year trend analysis कि यूपीएससी क्या पूछ रहा है क्या नहीं पूछ रहा है। तो I thought कि भाई let's merge optional as well as GS का सर्टन पोर्शन जहाँ से सवाल मैक्सिमम आ रहे हैं, एंड आफ्टर इसके साथ साथ एक critical change in the approach भी करेंगे। मतलब rather than studying Marxist historiography थोड़ा हिंदू हिस्टोरियोग्राफी के ऊपर फोकस देके जो है Modern India पढ़ेंगे। अब हिंदू हिस्टोरियोग्राफी या फिर नेशनलिस्ट हिस्टोरियोग्राफी पे फोकस देके मतलब एग्जैक्टली क्या करना है, इसी के लिए basically we will have this particular session. This will be a launching session जिसमें I am just going to explain you the thought process कि एग्जैक्टली ये पर्टिकुलर सीरीज के पीछे थॉट प्रोसेस क्या है और इसका फ़ायदा आपको कैसे होने वाला है। बट थॉट प्रोसेस समझने से पहले ऑब्वियसली थोड़े से पीवाईक्यू देखेंगे, ऑब्वियसली डिटेल नहीं करना है बट एक ट्रेंड एनालिसिस हम कर सकते हैं। तो एक क्वेश्चन जो यूपीएससी ने 2023 में जो पूछा था वो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल का था। तो ये one of the easiest question था अक्रॉस द पेपर, तो ये वाला सवाल तो आपको आ ही गया होगा। बट अगर आप दूसरा वाला सवाल देखोगे तो ये वाला जो सवाल है यूपीएससी ने स्पेसिफिकली कहाँ से पूछा है, तो न्यू एनसीईआरटी से पूछा हुआ है। तो न्यू एनसीईआरटी से पूछा हुआ है इन द सेंस that कि Alexander Read, thereafter Longhurst, Sewell and thereafter Burgess, इनके नाम न्यू एनसीईआरटी में जो थोड़े से डिस्पर्स लेवल पे आपको एज अ आर्कियोलॉजिस्ट दिखाई देंगे, बट ये न्यू एनसीईआरटी में है। ना टॉकिंग ऑफ आर एस शर्मा या फिर सतीश चंद्रा, बीजेपी गवर्नमेंट को उनसे इतना ज़्यादा ग्रज नहीं है because now they are the older historian. But Bipin Chandra का और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक टसल जो है 2015 से लेके 2018 टिल हिज डेथ दिखा गया है। एंड उसमें बीजेपी गवर्नमेंट ने रोमिला थापर भी हो सकता है and thereafter even Upinder Singh and thereafter even we can talk about basically Bipin Chandra, इनकी जो हिस्ट्री जो है वो फेस आउट करना ही चालू कर दिया है। तो दैट्स अ ओल्ड एनसीईआरटी, भले ही मैंने आपको पहले भी बता के रखा था, it will give you benefit. अगर Modern India पढ़ना है तो सबसे ब्यूटीफुल तरीके से लिखने का काम बिपिन चंद्रा ने ही किया है, बट अब यूपीएससी वहाँ से सवाल नहीं पूछ रही है। तो I am not going to conduct my entire exercise या फिर this particular series on old NCERT of Bipin Chandra, इसलिए थोड़ी दूसरी चीज़ें सोची है कि अगर ये दो चीज़ें देखें तो ये ना स्पेक्ट्रम से आ रही है, देर आफ्टर ना ये बेसिकली बिपिन चंद्रा से आ रही है, तो वो बुक हम लोग करें ही क्यों, करने का कोई सेंस बनता है नहीं बनता है, राइट। वैसे फिर ये तीसरा वाला जो सवाल है ये ट्रेंड बेस्ड सवाल था।
2022 में यूपीएससी ने 8 अगस्त 1942 वाला क्विट इंडिया मूवमेंट पूछ लिया एंड फिर उसके बाद यूपीएससी ने यहाँ पे डायरेक्टली ये वाला सवाल जो है पूछ लिया, दैट इज सेवेंथ अगस्त से रिलेटेड कौन सा मूवमेंट लॉन्च हुआ है एंड उससे related factual data. It can be considered as a current affair of 2014-15 also, but मैं इसको प्योरली ट्रेंड बेस्ड क्वेश्चन बोलता हूँ कि यूपीएससी की अब ये हैबिट हो चुकी है कि पिछले दो या तीन साल की जो क्वेश्चन है सेम क्वेश्चन रिपीट करो, बस थोड़ा सा ट्वीक करके या फिर डाटा बदल के आप डाल दो। तो अगेन ये वाला क्वेश्चन जो है ना स्पेक्ट्रम से हैंडल होने वाला है ना बेसिकली बिपान चंद्रा से हैंडल होने वाला है। ये तीन ही क्वेश्चन मैंने लाए थे बिकॉज ये तीन ही क्वेश्चन Modern India की यूपीएससी ने पूछे 2023 में। 2022 में तो दो ही सवाल आए थे एंड वो भी ऐसे ही अटपटे सवाल थे। तो इन दैट कैपेसिटी अगर दो या तीन सवाल आ रहे हैं तो इतना बड़ा लंबा स्पेक्ट्रम करो, इतना बड़ा लंबा बिपान चंद्रा करो, उसकी सही में कोई ज़रूरत है क्या? And talking of this particular thing, एक और चीज़ जो है basically is related to the mains also. अगर हम लोग इवन मेंस के भी अगर क्वेश्चन देखते हैं तो मेंस वाला पेपर ही 2022 का, तो इसमें I hope you might be knowing it, but जिसको पता नहीं है उसके लिए दिस इज समथिंग कि question number 1, question number 2, question number 3, question number 11, 12 and 13, ये ऐसे टोटल 6 क्वेश्चन जी एस वन में आपको हिस्ट्री से आते हैं। एक ज़माने में ये 6 में से 4 से 5 क्वेश्चन Modern India के यूपीएससी पूछा करता था, बट अब इसका वेटेज जो वो रिड्यूस होकर आ गया है 3 क्वेश्चन के ऊपर। यूजुअली यूपीएससी दो दस मार्क के और एक पंद्रह मार्क का सवाल ही यूपीएससी यहाँ से आजकल पूछ रहा है, दैट इज रफली 35 मार्क्स वर्थ ऑफ क्वेश्चन। बट अब इसमें भी प्रॉब्लम क्या है कि अगर Modern India में रफली 35 मार्क्स वर्थ ऑफ क्वेश्चन आ रहे हैं तो वो भी तो स्पेक्ट्रम से हैंडल नहीं हो रहा है। इवन आप प्लासी टू पार्टीशन पढ़ोगे तो वहाँ से भी बेसिकली ये क्वेश्चन आपके हैंडल नहीं होने वाले। तो just look at the question of 2022, ये तो टेम्पल आर्किटेक्चर वाला था जो हम लोगों ने एंशिएंट मीडियल में ही कर लिया था। बट ये why did armies of British East India Company, mostly comprising of Indian soldier, win consistently against more numerous and better equipped armies of then Indian ruler? Give reason. अब बताओ इसमें क्या दोगे? Unless and until you know the social history of India, and ये social history of India Marxist as well as Hindu historian से पर्सपेक्टिव से, आप ये वाला सवाल हैंडल कर ही नहीं पाओगे। आप लिख ही नहीं पाओगे कि ब्राह्मण क्षत्रिय अलायंस क्या होती है। देर आफ्टर जो कोर मिलिट्री कमांडर वो भी ब्राह्मण क्षत्रिय होते हैं, इनकी फ्यूडल आर्मी कौन सी होती है। देर आफ्टर जो फ्यूडल आर्मी है जो मेजोरिटी रंग है वो वैश्य एंड शूद्र है, उनको ना एजुकेशन है ना एक्सेस टू मिलिट्री टेक्नोलॉजी है। ये मिलिट्री टेक्नोलॉजी एंड एजुकेशन सिर्फ अपर वर्ण अपर जाति लीडरशिप को ही मिला हुआ है। तो बेसिकली एक वर्ण डिवीजन एंड देर आफ्टर जाति डिवीजन आर्मी में परकोलेटेड है। And worst is basically the Brahminical attitude. And इसमें third battle of Panipat can be given as a beautiful example. Third battle of Panipat में मराठा हारे क्यों? तो contemporary historian and even Kashiraj Pandit जो उस बैटल फील्ड में मौजूद थे एंड हु वाज बेसिकली दीवान ऑफ शुजाउद्दौला, तो उन्होंने भी सारी की सारी जो ब्लेम है वो सदाशिवराव भाऊ एंड उनका जो ब्राह्मणिकल एटीट्यूड है उसके ऊपर डाला।
तो अब ये वाली चीज़ें जो है वो आपको बेसिकली नॉर्मल रेफरेंस बुक में पढ़ने ही नहीं मिलेंगी। ये Hindu historiography and Marxist historiography का एक अंडरलाइंग डिबेट करंट है, डिबेट है ये सारा। तो अब ये वाली चीज़ आप कहाँ पे मिलेंगी? वैसे आप ये तीसरा वाला सवाल देख लेना कि why, uh, why was there sudden spurt in famine in colonial India since mid eighteen century, give reason. तो भाई मिड एटीन सेंचुरी जो है मतलब 1750 onward sudden spurt of famine India में क्यों हुआ? अब इतना बड़ा इंडिया है, इंडिया में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी है, इंडिया में प्रिंसेस मतलब बड़े-बड़े किंगडम भी है, एंड आफ्टर इंडिया में मुगल भी बैठे हुए हैं। तो ऑब्वियसली तीनों की responsibility, it all started with agrarian crisis of Aurangzeb, तो blame lies with Aurangzeb also. Thereafter it all started with basically even East India Companies, dual government, तो blame lies with dual government also. And thereafter it all started with even disintegration of India, कि जो रीजनल किंगडम आए, regional kingdom were at a perpetual warfare with each other, तो अग्रेरियन कंसोलिडेशन किसी ने किया ही नहीं। तो अगेन ये वाली जो पॉइंट है that is multi dimensional answer, ये आपको ना स्पेक्ट्रम देने वाला है ना आपको अब बिपिन चंद्रा देने वाला है। तो demand of UPSC is basically going beyond whatever that is available in the market, और ये हैंडल करने के लिए आपको हिस्टोरियोग्राफी जो है वो इलेबोरेटली पता होनी चाहिए। एंड वो जब तक नहीं होगी तब तक ना वो स्पेक्ट्रम हज़ार पेजेस का, ना बिपिन चंद्रा जो खुद एक 400-500 पेजेस का बुक है वो आपको अब हेल्प नहीं करने वाला है। इवन अगर आप क्वेश्चन नंबर इसमें 11, 12 और 13 देखोगे तो 11 वाला जो है बेसिकली ये वाला क्वेश्चन भी काफ़ी टीडियस और ट्रिकी था कि political and administrative reorganisation of states and territories have been continuous ongoing process since mid nineteen century, discuss with example. तो हर एक इंडिया में बेसिकली बैठा हुआ जो बंदा है या फिर यूपीएससी का कैंडिडेट है उसको तो आपने यही बताया कि भाई इंटीग्रेशन तो सरदार पटेल जी ने करवाया है। तो अब यहाँ पे यूपीएससी ने आपको उल्टा काउंटर क्वेश्चन पूछ लिया कि क्या है कि political integration of the country जो है वो mid nineteen century that is eighteen fifties onward ही चालू हुआ है। ये अगेन क्या है, हिंदू हिस्टोरियोग्राफी वाला वर्जन है कि 1857 में मुगल चले गए तो इंडिया पॉलिटिकली इंटीग्रेट होना चालू हो गया। तो ये वाले एस्पेक्ट जो है ये आपको कोई भी ऑर्डिनरी बुक में नहीं दिखाई देंगे। ऑब्वियसली ये सारे आंसर बाद में डिस्कस करेंगे, एक इसके ऊपर भी एक आंसर राइटिंग का सेशन जैसे मैंने अपने ऑप्शनल के लिए लिया था हिस्ट्री होराइजन सीरीज, इसके लिए भी I am going to conduct in the first या फिर second week of the August. Thereafter question number 12 and question number 13 again ancient medieval से है। तो रफली तीन क्वेश्चन है, question number 2, question number 3, question number 11, 10 mark, 10 mark, 15 mark, तो 35 मार्क्स। अब यहाँ पे आता है नेक्स्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट कि 35 मार्क्स क्रूशियल तो है, छोड़ तो नहीं सकते देखो, बिकॉज यूपीएससी में यू नीड टू अंडरस्टैंड कि what is difference between 350 marks worth of candidate and after 450 marks worth of candidate. ये 100 मार्क जो है कोई रॉकेट साइंस नहीं होता है। जी एस 1 2 3 4 में आप 80 क्वेश्चंस लिखते हो, हर एक क्वेश्चन में आपको एक मार्क ज़्यादा चाहिए।
That is how you will reach 350 से लेके 430 450 का रेंज। एंड दैट्स अगर आप सोच रहे हो कि आंसर स्किप कर लेंगे, सौ सौ लिख लेंगे, देन फिर यार आप आपके ही पाँव पे कुल्हाड़ी मार ले रहे हो। मैंने अगेन यूपीएससी में बहुत कैंडिडेट ऐसे देखे हैं जिनको जी एस वन में जो है 70 और 60 मार्क ही आते हैं, and that's a game over. 70 और 80 मार्क्स या फिर 70 60 मार्क्स के रेंज में अगर आपका मार्क्स आ रहा है जी एस वन में, you can never even get an interview call. And that's why this is a fight of each and every question. तो despite being a difficult changing trend है, हम लोग ये आंसर छोड़ तो यार नहीं सकते। एंड वही वाला प्रॉब्लम था कि जब मैंने सोच रहा था मैं पिछले एक दो हफ्ते से कि एग्जैक्टली अब नई सीरीज़ अगर बनानी है तो ये नई सीरीज़ बनाने के जो पैरामीटर जो है ये बेसिकली क्या होने चाहिए और what shall be our approach. कि मैं स्पेक्ट्रम पे सीरीज़ बनाऊँ तो वो काम में नहीं आ रही है। Spectrum is basically not the worst kind of the book that you can ever read. Obviously it's a good book कि वो आपको बेसिकली नॉलेज तो बहुत ज़्यादा देगा, फैक्ट बहुत ज़्यादा देगा, बट दिन ब दिन उसके पेजेस बढ़ते जा रहे हैं और यूपीएससी में इसका वेटेज कम हो रहा है, तो स्पेक्ट्रम करने का कोई फ़ायदा है नहीं। अब मैंने आपको बोला था कि भाई ओल्ड एनसीईआरटी कर लो, पिछले एक साल से मैंने आपको रिपीटेडली बोला है बिपिन चंद्रा करो, and I will still stick with my word कि बिपिन चंद्रा करो, बिकॉज बिपिन चंद्रा जो है काफ़ी अच्छे हिस्टोरियन हैं और उन्होंने जो नैरेटिव डेवलप करके इतिहास लिखा है it is unparalleled in the modern India's history. एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से एक neutral version of the history देने का जो कोशिश है वो बिपिन चंद्रा का है। और वो नैरेटिव मतलब स्टोरी जो आपको मज़ा भी आएगा Modern India पढ़ने में, जो स्पेक्ट्रम पढ़ने पे नहीं आता कि स्पेक्ट्रम पढ़ने में इतिहास से नफरत ज़्यादा हो गई एज कंपेयर टू लव। तो दैट्स अ ओल्ड एनसीईआरटी। तो मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि एक बार तो यार आपको करनी ही है। एंड दैट्स जो सीरीज मैं कर रहा हूँ, भले ही वो बिपिन चंद्रा की नहीं है, I am still going to give you Bipin Chandra का crux material in it, don't worry about that. And new NCERT कि अगर लास्ट ईयर देखे तो अभी मतलब इस ईयर बेसिकली एक सवाल जो है वो न्यू एनसीईआरटी से आ ही गया था, जो आर्कियोलॉजिस्ट वाला। उसके पिछले बार वाला अगर देखोगे तो वहाँ पे भी एक दो सवाल जो न्यू एनसीईआरटी बेस आ ही गए थे। बट न्यू एनसीईआरटी में प्रॉब्लम क्या है कि वो Comprehensive नहीं है। न्यू एनसीईआरटी जो है वो थोड़ी सी नेशनलिस्टिक हिंदू पर्सपेक्टिव से लिखी तो गई है, बट वहाँ पे नैरेटिव नहीं है, वहाँ पे बस फैक्चुअल डाटा डाल के रखने का काम इन्होंने किया है। वो न्यू एनसीईआरटी पढ़ के अगेन परेशानी ज़्यादा होती है rather than basically understanding the history. तो अगेन एनसीईआरटी बेस्ड सीरीज जो है बेसिकली वो भी मुझे नहीं करनी थी। And that's basically the solution is basically this one, that is one stop solution for the modern Indian history. Now since I have scored 300 plus marks in the optional, optional का एक इलेबोरेट एक्सपीरियंस है मुझे, अब मैं ऑलमोस्ट तीन साल के लिए ऑप्शनल पढ़ा भी रहा हूँ। उसके साथ साथ we can even talk about GS. तो जीएस का जो मैंने अभी आपको ट्रेंड दिखाया, मैंने तो बस आपको एक साल का ही ट्रेंड दिखाया है, मेरे पास तो ऐसा पूरे दस साल का ट्रेंड भी अवेलेबल है। तो अब अगर सीरीज करनी है तो I am not going to rely on any kind of the material that is available in the market. वो करने से कोई फ़ायदा ही नहीं होने वाला, तो मैं करवाऊंगा भी नहीं। तो मुझे एक ऐसा मिडल वे निकालना है कि जहाँ पे बेसिकली आपको कम से कम टाइम पीरियड में मैक्सिमम पॉसिबल फ़ायदा है जो हो। And that's a curated content now I have design via PPT.
तो जैसे पहले के हमारे सीरीज चल रही थी जहाँ पे मैं बेसिकली मेरा जो पूरा का पूरा बेस होता था वो एनसीईआरटी होता था, तो एनसीईआरटी का एक चैप्टर पकड़ो एंड फिर वो चैप्टर के ऊपर जो है ऑल पॉसिबल Comprehensive डाटा जो है मैं आपको पीपीटी में डाल के देता था, प्लस ये एनसीईआरटी का क्रक्स भी मैं आपको दे देता था। पर I am not going into that aspect now. अब नाउ डाटा जो है वो मेरा खुद का रहेगा, जो मैंने मेरे ऑप्शनल के लिए यूज़ किया था, जिसके ऊपर मेरे 300 प्लस मार्क्स भी है। तो मेजॉरिटी ऑफ द डाटा जो ऑप्शनल पर्सपेक्टिव से ही आएगा, बिकॉज वो पर्सपेक्टिव डेवलप करने पड़ेंगे, क्योंकि प्रीलिम्स में तो इतना ज़्यादा वेटेज है नहीं, दो या तीन ही सवाल है, उसमें से एक दो तो हैंडल हो ही जाएंगे, बट मेंस वाला एस्पेक्ट जो इंपॉर्टेंट है, एंड मेंस में जो पर्सपेक्टिव डेवलप करने पड़ेंगे, वरना वो 35 मार्क में से 5 मार्क भी नहीं आने वाला है। द टारगेट इज कि वो 35 में से रफली 20-25 मार्क्स तक गाड़ी जो है खींचनी है। तो फॉर दैट पर्पज बेसिकली एक वेरी क्यूरेटेड कंटेंट जो है वो specific focus on analysis, and ये एनालिसिस में भी थोड़ा सा हिंदू एनालिसिस या फिर हिंदू हिस्टोरियोग्राफी, इसी के ऊपर I am now going to focus. ये हिंदू हिस्टोरियोग्राफी जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा आ रही है, and that's why you can see कि मराठास के ऊपर के क्वेश्चन, देयर आफ्टर फिर विजयनगर एम्पायर के ऊपर के क्वेश्चन, सेवन टू ट्वेल्व सेंचुरी के बीच में जितनी हिंदू डायनेस्टी थी उनके ऊपर के क्वेश्चन, एंशियंट टाइम में अगर आप देखोगे तो बेसिकली आचार्य चाणक्य के ऊपर क्वेश्चन, तो या फिर सांस्कृतिक लिटरेचर के ऊपर क्वेश्चन, वो ज़्यादा आ रहा है। तो ये जो बेसिकली फैक्ट होता है जो प्रीलिम्स में है, एंड आफ्टर फैक्ट के साथ साथ उसका एक proper analysis from the Hindu perspective, ये अभी आपको करना आना चाहिए, बिकॉज अभी तक मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव चल रहा था तो हमारा दिमाग उसके लिए ट्रेन है कि मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव की हिस्ट्री कैसी है, कैसी होनी चाहिए। अब रिवर्सल करना है, अब हिंदू हिस्टोरियोग्राफी पढ़नी है तो हिंदू हिस्टोरियंस की तरह सोचना पड़ेगा, उनकी तरह आंसर जो है वो लिखने पड़ेंगे, because that is the demand of the question. Even I don't like that, but अब डिमांड है यूपीएससी की तो करना है, वी हैव टू इधर इवॉल्व या फिर पेरिश। तो फॉर दैट पर्पस अभी पीपीटी बेस्ड लेक्चर जो है वो सारी की सारी जो है मेरे इस पूरे सीरीज का सोल रहेंगे। पहले के ज़माने में मैंने आपको बताया था कि क्रक्स कर लेना, क्रक्स इंपॉर्टेंट है, बट अब पीपीटी ही इंपॉर्टेंट है। तो जो PPT I am providing you, ये पीपीटी में जो है बेसिकली आपको सारे के सारे रेफरेंस बुक का इंपॉर्टेंट डाटा एंड जो ऐसे बुक जो आपने कभी आपकी ज़िंदगी में पढ़े भी नहीं है उनका भी important data I am going to give with a proper analysis. तो ये जो है होलिस्टिक रहेगी पीपीटीज, एंड ये पीपीटीज अगर आप करोगे तो I can again assure you कि जो आपका prelims as well as mains में जो जीएस वाला कंपोनेंट है वो दोनों जो है इलेबोरेटली जो है क्या होगा, कवर अप हो जाएगा। And what I am planning to do is basically take 70 से लेके 80 लेक्चर ऑफ 1 आवर्स, तो मतलब 70 टू 80 आवर्स ही we are going to dedicate, उससे ज़्यादा मेरे को करने भी नहीं है बिकॉज अब इसका वेटेज रिड्यूस हो चुका है। बस मुझे आपका एक तरीका बदलना है पढ़ने का।
वो तरीका बदलने की ज़रूरत इसलिए because as a ordinary UPSC candidate अगर आपने एक अटेम्प्ट भी दिया है तो आपको पता है कि यूपीएससी में अब जो एग्जिस्टिंग resources है वो काम में नहीं आ रहे हैं। तो दैट्स वाई ये सीरीज़ का आपको फ़ायदा होगा, that will be my guarantee to you. तो बस ये तरीका जो है बेसिकली थोड़ा सा बदलेंगे। 70 to 80 lectures रफली of 1 hours I am going to take, and फिर ये वाले जो एस्पेक्ट है इसमें I am going to provide you with the crux of the old NCERT along with lecture. तो मतलब मैंने आपको बताया था कि बिपिन चंद्रा तो अभी भी पढ़ो यार, ब्यूटीफुल बुक है, वो तो मिस आउट नहीं करनी है, उसके बिना हिस्ट्री पढ़ने का आनंद ही नहीं आएगा, एंड वो आपको लेना है, थोड़ा सा इंटरेस्ट आपको सब्जेक्ट में रखना पड़ेगा। तो ये तो मैं आपको लेक्चर में अलॉन्ग विद द लेक्चर ही दे दूंगा कि 1 2 3 लेक्चर या फिर 4 5 6 लेक्चर जब जैसे जैसे होंगे तो वैसे वैसे सर्टन चैप्टर ऑफ बिपिन चंद्रा का जो क्रक्स है that I am going to release. And further keeping in mind the demand of the prelims now कि प्रीलिम्स में न्यू एनसीईआरटी से Modern India में सवाल ज़्यादा आ रहे हैं, ओल्ड में एंशिएंट एंड मिडिवल में नहीं, Modern India में ही सिर्फ न्यू एनसीईआरटी के ऊपर इनका फोकस है। तो दैट्स वाई इवन न्यू एनसीईआरटी का crux material I am going to provide at the end of this entire series. तो ये जो सीरीज जो है, एंड ऑब्वियसली कोई पेड वेड नहीं है, सारा का सारा फ्री ऑफ द कॉस्ट है। It is an initiative that I have undertaken by keeping in mind the demand और changing demand in the history realm of UPSC. तो ये वाली जो चीज़ है थोड़ी सी आपको समझनी पड़ेगी अब कि हिंदू हिस्टोरियोग्राफी मतलब क्या है, the art of writing history from the Hindu perspective, that is glorification of ancient past. And glorification of ancient past मतलब अप टू ट्वेल्थ सेंचुरी तक के जितने भी हिंदू डायनेस्टीज़ है उन्हीं के ऊपर मैक्सिमम फोकस। एंड फिर वो हम लोगों ने एंशिएंट इंडिया, मिडिवल इंडिया की एनसीईआरटी में इलेबोरेटली करके रखा है, बट Modern India जो है वहाँ पे अभी भी सवाल आ रहे हैं, रफली 3 क्वेश्चन क्यों ना हो बट प्रीलिम्स में है, एंड रफली मेंस में भी 35 मार्क्स वर्थ ऑफ क्वेश्चन आ रहे हैं। अब उसके लिए स्पेक्ट्रम बच्चा पढ़ेगा, देर आफ्टर कुछ और बुक पढ़ेगा, यार मेरे को पसंद नहीं आ रहा है लिटरली, मतलब पिछले एक महीने में, अब रिजल्ट आके 15-20 दिन हो चुके हैं, बट ऑब्वियसली प्रीलिम्स के बाद एक महीने में बच्चा मुझे आके पूछ रहा है सर मुझे प्लासी टू पार्टीशन पढ़ना है। अरे भाई प्लासी टू पार्टीशन ऑप्शनल वाला बच्चा नहीं पढ़ पाता यार, आप क्यों पढ़ रहे हो वो? एंड फिर वो पढ़ने से पहले अगर आपको हिस्ट्री पढ़ने के तरीके ही नहीं पता है तो उसका कोई फ़ायदा भी नहीं है। And that's why this particular series that I have design, that is one stop solution. ये मेरा वेल क्यूरेटेड कंटेंट है, एंड फिर मेरा मतलब कोई मैं हिस्टोरियन हूँ नहीं तो खुद नहीं लिखूंगा। ये कुछ ऐसे रेफरेंस बुक है जो हिंदू हिस्टोरियोग्राफी बिल्ड करने के लिए मैंने मेरे प्रिपरेशन के टाइम पे लगाए थे, जिसकी वजह से मुझे 300 प्लस हिस्ट्री ऑप्शनल में आए। एंड देयर आफ्टर जो नॉर्मल रेफरेंस बुक है वो, ये दोनों का अमेलगमेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। एंड फिर मेरा प्राइमरी पर्पज़ यहाँ पे जो रहेगा वो आपको कंटेंट प्रोवाइड करना नहीं है, that is basically to change your perspective from the direction of the Hindu historiography, ताकि आपको मेंस लिखने में एंड आफ्टर इंटरव्यू में ज़्यादा दिक्कत जो है हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन में ना आए। तो this is something from my side guys today. तो this is basically modern Indian history, this was a launching video. तो बस मुझे आपको थॉट प्रोसेस बतानी थी कि एग्जैक्टली हम क्या करने वाले हैं, क्या नहीं करने वाले हैं। And this entire series we are going to launch from tomorrow onward.
every day at 2 PM and obviously it will be free of cost. जैसे हम लोगों ने एंशिएंट एंड मीडिएवल का सेशन किया था ओल्ड एनसीईआरटी का, तो वैसे ही ये रहेगा। पीपीटी भी आपको मिल जाएगी एंड पीपीटी के साथ साथ ओल्ड एनसीईआरटी का क्रक्स तो अलॉन्ग विद लेक्चर ही मैं आपको दे दूंगा, बट जैसे ही सीरीज खत्म हो जाएगी तो मैं आपको न्यू एनसीईआरटी का crux, that is 8 standard and 12 standard की जो न्यू एनसीईआरटी है उसका crux also I am going to provide. And again अब आप पूछोगे कि सर मतलब इतना सारा कंटेंट फिर आप लाओगे कहाँ से, तो this is something for you. ये मतलब मुझे इसके ऊपर फिर बहुत सारे बच्चों ने पर्सनल सवाल भी पूछे थे, बट मेहनत नहीं करनी होती आजकल बच्चों ने। बताया कि भाई बहुत जगह पे मैंने ओपन सेशन में मार्कशीट जो है वो शेयर करके रखी है, बट फिर भी सर मार्कशीट शेयर करो, 300 प्लस कैसे दिखते हैं देखना है, तो this is something for you. तो हिस्ट्री ऑप्शनल में I have myself scored more than 300 plus. तो ये जो 300 प्लस जो है ये हर एक कैंडिडेट का एक सपना रहता ही है यार, मतलब ऑप्शनल में 300 प्लस आए किस बंदे को नहीं चाहिए रहता है, it's a dream and I know कि मतलब वो अचीव कैसा करना है, it's not a sheer luck you can say, इसके पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और जो बंदा वो स्कोर करता है उसी को पता रहता है। एंड प्रिसाइजली 2018 का ही मार्कशीट जो है मैंने यहाँ पे आपके लिए रिलीज़ करके रखा है। 2017 में भी I had score रफली अराउंड 300 मार्क्स इटसेल्फ, बट 17 का मैं रिलीज़ नहीं करता बिकॉज ऑफ 17 तक जो है यूपीएससी ने खुद कोई पब्लिक डोमेन में जो है मार्कशीट नहीं डाली, बट 2018 ऑनवर्ड यूपीएससी ने जो इंटरव्यू रिटर्न कैंडिडेट है उनका डाटा पब्लिक डोमेन में डालना चालू किया है। तो ऑब्वियसली ये वाला मार्कशीट जो है it is available even the UPSC site. मैंने ये जो बेसिकली ढक के रखे, ऑब्वियसली ये मार्क्स को दिखाने लायक थे नहीं तो इसके लिए ढक के रखे, बट इसके ऊपर I need to make a video, मुझे एक थोड़ा सा एक इंस्पिरेशनल वीडियो पे इसके ऊपर बनाना है। 6-7 महीने से मैं सोच रहा हूँ उसके ऊपर, बट बनाऊंगा मैं, तो उस टाइम पे मार्क जो मैं रिलीज़ करूँगा। बट मीनवाइल अगर आपको चाहिए क्यूरियोसिटी है कि देखते सर के कितने मार्क्स आए हैं या कितने ही गंदे आए हैं, तो you can just check out कि interview written candidate marks 2080 UPSC civil services examination, आपको यहाँ पे मार्कशीट जो है मेरी आराम से दिख जाएगी। It's openly available, openly accessible. And that's I am saying कि 300 प्लस मार्क जो है तो क्यूरेटेड कंटेंट मेरा स्पेसिफिक है, दिस इज माई कंटेंट, मतलब इन द सेंस दैट कि जो इंपॉर्टेंट रेफरेंस बुक्स है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको लगेगी, perspective building, fact and after फिर एनालिसिस, ये तीन जो है पिलर रहेंगे ये एंटायर सीरीज़ के। तो अगेन ये सीरीज़ कोई एनसीईआरटी बेस या फिर स्पेक्ट्रम बेस में नहीं करूँगा, because it puts a limitation no, कि मतलब मुझे इससे बाहर नहीं जाना है, एंड मुझे वो लिमिटेशन अब मेरे को ये सीरीज़ में नहीं चाहिए। I do it in my own way, but इसका फ़ायदा आपको डेफिनेटली होगा जैसे एंशिएंट एंड मिडिवल इंडिया के एनसीईआरटी का आपको हुआ है। तो अगेन जाने से पहले guys, I am faculty of the history optional over here, and as you know कि we are launching the new batch of the history optional from 17 July onward. अब ये वाला जो बैच जो है वो Modern India से चालू होगा, एंड ये जो Modern India से जो बैच लॉन्च होने वाला है it is a comprehensive batch for the history optional. तो हिस्ट्री ऑप्शनल का जो बैच रहेगा मेरा, it will be having two important pillar कि सबसे पहले प्राइमरी स्किल डेवलप करना है, and for primary skill I am going to take 35 to 40 lectures on ancient India, medieval India, modern India and modern world. And thereafter इसमें मैं आपको तीन टाइप का कंटेंट भी दूंगा, दैट इज क्रक्स मटेरियल।
अगेन आजकल का जो चेंजिंग ट्रेंड है यूपीएससी का, that is excessive emphasis on Hindu historiography, आपको मार्केट के कोई कंटेंट में नहीं दिखने वाला है। इसके लिए सेपरेट रेफरेंस बुक करने पड़ते हैं, which I have done during my preparation, and वो वाला content and along with that जो भी इंपॉर्टेंट रेफरेंस बुक मार्केट में होते हैं उसका भी कंटेंट आपको मेरे क्रक्स में ही मिल जाएगा। तो once you have done crux, आपको फिर बाकी के रेफरेंस बुक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्रक्स के साथ साथ I am going to provide you with the access of PPT. तो जो पीपीटी का एक्सेस जो वो भी काफ़ी सिग्निफिकेंट है, बिकॉज पीपीटी से एक विजुअल मेमोरी डेवलप्ड होती है and my PPTs are always having very comprehensive approach. Comprehensive approach मतलब कोई भी पीरियड का जो भी इंपॉर्टेंट डाटा आपको चाहिए वो मेरे पीपीटी में आपको दिख जाएगा। एंड देयर आफ्टर थर्ड जो हैंड रिटन नोट, सिंस हमारे लेक्चर डिक्टेशन बेस नहीं होते हैं, I hate that approach basically, because dictation based approach में जो हिस्ट्री में आपको रट्टा मरवाया जाता है, और हिस्ट्री में आपको रट्टा नहीं मारना है दोस्त, हिस्ट्री में आपको प्रोसेसेस समझनी है, हिस्ट्री आपको अंडरस्टैंडिंग करनी है, तभी हिस्ट्री में मज़ा आएगा, तभी जाके डाटा भी याद रहेगा। तो डिक्टेशन बेस में जो है बेसिकली आप रट्टा ज़्यादा मारते हो, एनालिसिस नहीं होता है, एंड फिर पेपर में 200 से ज़्यादा मार्क्स नहीं आते। That's an irony of each and every history optional student. तो दैट्स वाई मेरे सारे लेक्चर जो है बेसिकली वो एनालिटिकल एस्पेक्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करके होते हैं। बट I know जब मैं आपको डिक्टेशन नहीं देता तो आप रनिंग नोट्स बनाते हो, कुछ गलतियाँ करोगे, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस आउट कर दोगे। फॉर that पर्पज़ फिर यहीं पे जब लेक्चर चालू रहता है तो मेरे साथ एक बंदा बैठ के जो है नोट्स बनाता है, hand written note, which is like a running note of our class. मैं उसको इवेल्युएट करता हूँ, thereafter I upload it to your portal. तो जिससे होगा क्या, कोई भी क्रूशियल डाटा जो मैंने क्लास में बताया वो आपका मिस आउट नहीं होगा। तो काफ़ी comprehensive content I am going to provide along with the lecture, जिससे आपका प्राइमरी स्किल जो है that is development of the fact, development of the analysis and development of the critical perspective. मतलब एनालिसिस जो है positive as well as negative angle से कैसे किया जाता है, ये डेवलप हो। And thereafter we are going to focus upon the secondary skill, that is test series जो है इसमें इंक्लूडेड है। Obviously test, test, test series जो है बेसिकली सेकेंडरी स्किल इसी वजह से है, बिकॉज नॉलेज आपके पास कितना भी हो, पेपर पे ही उतारने नहीं आया तो नॉलेज क्या फ़ायदा। एंड दैट्स वाई ये सेकेंडरी स्किल काफ़ी सिग्निफिकेंट होते हैं। इसके बिना जो है आपके नॉलेज का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर मुझे 300 प्लस हिस्ट्री ऑप्शनल में आए हैं तो वो क्यों आया भाई, बिकॉज ये सेकेंडरी स्किल मेरी रॉक सॉलिड डेवलप थी। अब तो मैंने ऑलमोस्ट 4-5 आंसर राइटिंग के वीडियोज जो है वो डाले हुए भी है, हिस्ट्री ऑप्शनल होराइजन सीरीज़ करके एक बार चेक कर लेना। वो सीरीज़ में मेरे हैंड रिटन आंसर भी आपको दिखाई देंगे। And after topic trend analysis optional का भी मैंने करके रखा है। तो ये सारी चीज़ें जो है basically experience you will get if you join this particular course. तो 12 टेस्ट का ये पूरा का पूरा package along with the foundation we are offering you at a very affordable rate of 15,999 if you use my code SN live. So I hope it is quite clear guys. If you are from the history optional background, then I hope to see you on 17th of July. And if you are not, then obviously आपका कोई ना कोई तो history optional में दोस्त रहेगा. Please spread the word for me. And from tomorrow onward, obviously history, modern Indian history, one stop solution जो है, we are going to start from 2 PM onward. अब यही वाला टाइम रहेगा. Try to come, uh, you know, मतलब live या फिर try to come at 2 PM itself.
बिकॉज व्यूज़ थोड़े से आजकल मैटर कर रहे हैं। तो अगर व्यूज़ बहुत ही ज़्यादा डाउन हो गए या फिर बेसिकली कमेंट लाइक डाउन हो गए तो आई होप यू अंडरस्टैंड कि मैं सीरीज़ ज़्यादा टाइम तक फिर कंटिन्यू नहीं रख पाऊँगा। तो that is now up to you कि ये कितना चलाना है। तो I hope you cooperate with me, जैसे आपने एंशंट एंड मिडिवल में कोऑपरेशन मुझे दिया था। तो let's meet guys every day now 2 PM for the history one stop solution, and thereafter if you are from the optional background then I hope to see you on our batches on 17th of July. Again जाते जाते ये वाला जो है अगर आपको पूरा चाहिए तो यार जस्ट आपको एक टिक पे मिल जाएगा, सर्च करो, you will get to know, मतलब बाकी जगह पे कितने मैंने रायते फैलाए थे। But in any case that will be it from my side guys. Now आज के लिए will meet again tomorrow 2 PM. आज बस मुझे यही थॉट प्रोसेस आपको समझानी थी कि जो modern indian history का जो हम लोग सीरीज़ लॉन्च करेंगे उसके पीछे what exactly I am thinking. तो इसमें पीपीटी जो है वो हमेशा बेस रहने वाला है अपना, एंड इसके साथ साथ क्रक्स मटेरियल तो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा ही बिपिन चंद्रा का, don't worry about that. And even new NCERT का भी मैं प्रोवाइड करवाऊंगा at the end of the modern Indian history. तो एक रफली 70 टू 80 लेक्चर पकड़ के चलो, that will be bare minimum and I try to wrap it up within 70 to 80 lecture itself. And फिर उसके बाद जो है basically I am going to release even that new NCERT का क्रक्स। ओके, तो that will be it from my side guys. Hope to see you tomorrow 2 PM. And थोड़ा सा व्यूज एंड जरा थोड़ा सा लाइव आने का थोड़ा सा ट्राई कर लेना, बिकॉज वो मैटर कर रहा है आजकल। Okay, so I hope you understand. चलो guys, thank you so much, will meet again then tomorrow. Okay, thank you so much guys.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।